जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 नवंबर और 20 नवंबर के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए नवंबर माह के ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में कौन सी तिथि होगी, नक्षत्र क्या होगा, योग क्या होगा और चंद्रमा की स्थिति आपके लिए कैसी रहेगी, इन्हीं नक्षत्रों के आधार पर हम जानेंगे आपकी शिक्षा के बारे में, व्यापार के बारे में, पारिवारिक जीवन के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, प्रेम संबंध के बारे में, सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए अब जान लेते हैं 19 नवंबर के बारे में। 19 नवंबर का दिन कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है और अश्लेषा नक्षत्र रहेगा। ब्रह्म नाम का योग बन रहा है। मंगलवार का दिन है और सूर्य जो है वो वृश्चिक राशि में है। चंद्रमा कर्क राशि में है रात को साढ़े नौ बजे तक, उसके बाद सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। 20 नवंबर की बात करें, 20 नवंबर कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है और इस दिन मघा नक्षत्र रहेगा। इंद्र नाम का योग बन रहा है। बुधवार का दिन है। चंद्रमा सिंह राशि में है। सूर्य वृश्चिक राशि में है, लेकिन इस दिन सूर्य का नक्षत्र बदलेगा। विशाखा नक्षत्र से अनुराधा नक्षत्र में सूर्यदेव प्रवेश करेंगे। तो इन्हीं ग्रह नक्षत्रों के आधार पर अब हम जानेंगे कि सिंह राशि के लिए ये समय कैसा रहेगा। तो दोस्तों, 19 नवंबर रात्रि में साढ़े नौ बजे चंद्रमा आपके लगन में प्रवेश करेंगे और ये जो समय होगा ये आपके लिए अच्छा समय कहा जा सकता है। लेकिन 19 नवंबर की हम बात कर रहे हैं तो 19 नवंबर का जो दिन है वो काल भैरव जयंती का दिन भी है। मार्गशीर्ष माह की अष्टमी तिथि को काल भैरव जयंती मनाई जाती है और साढ़े तीन बजे से अष्टमी तिथि शुरू होगी। तो ये जो काल भैरव जयंती है, काल भैरव को भगवान भोलेनाथ का ही अंश माना जाता है। तो इस दिन विधिवत पूजा अर्चना की जाती है और कुछ उपाय ज़रूर किए जाते हैं जो आपके कष्टों का निवारण करते हैं। तो इसके बारे में हम वीडियो के अंत में जानेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये दो दिन आपके लिए कैसा समय लेकर आए हैं। तो इस समय आप किसी ऐसी समस्या को सुलझा सकते हैं जिसे आप सुलझा नहीं पा रहे थे, या आप किसी ऐसी चीज़ में फंसे हुए थे जिससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोशिश करने के बावजूद भी आप वहाँ से बाहर नहीं आ रहे थे। तो ऐसे कार्य को कर कर आप अपनी समस्या को हटा सकते हैं। और इस चीज़ की आपको हैरानी होगी कि आप कितनी आसानी से इस चीज़ को बाहर कर पाए हैं अपने अंदर से। तो ये समय आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। इस समय आपकी जान पहचान के लोगों के बीच, जान पहचान के लोगों के बीच आपकी बात चल सकती है, कुछ काम की बातें हो सकती हैं और कुछ आपके काम को भी सराहा जा सकता है। इस समय दोस्तों से मिलना जुलना भी होगा और दोस्तों के साथ मौज मस्ती का समय भी होगा। उनके साथ मिलकर आपको काफ़ी सुकून भी मिलेगा।
आपको ऐसा लगेगा कि जो पहचान आपको मिलनी चाहिए थी वो आपको पहचान नहीं मिली थी, और इसकी शुरुआत अभी आपके साथ हो सकती है। आपके काम को एक पहचान मिल सकती है, आपके व्यक्तित्व को एक पहचान मिल सकती है। इस समय जो आप कार्य कर रहे हैं उसकी वजह से आप सबकी नज़रों में रहेंगे और सब कुछ आपकी योजना के अनुसार ही चलेगा। इस समय आपके करियर में वृद्धि के होने के संकेत भी मिल रहे हैं जो आपको काफ़ी आकर ले, आगे लेकर जा सकते हैं। तो जो आप मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत को आप जारी रखें, उसमें आप कमी ना आने दें, क्योंकि ये आपको आगे बढ़ाएगा और आपको ऊंचे शिखर तक लेकर जा सकता है। इस समय परिवार के सदस्य आपसे कुछ पैसों की मांग कर सकते हैं, हो सकता है कोई बड़ी मांग कर सकते हैं। तो अगर आप अपने जमा पूंजी में से उनको पैसे देते हैं तो ये परिवार के लिए आपका एक बहुत बड़ा दायित्व होगा। तो ऐसा आप ज़रूर करें अगर आप कर सकते हैं। इससे आप रिश्तों में मजबूती लाएंगे, लेकिन ये परिवार के सदस्यों के लिए ही है। अगर कोई रिश्तेदार इस समय आपसे पैसे की मांग करता है तो आपको सोच समझ कर ये कदम उठाना होगा, क्योंकि हो सकता है रकम वापस ना मिले और इस रकम की वजह से रिश्ते भी खराब हो सकते हैं। इसीलिए इस हालत से आपको समझदारी से बाहर आना है ताकि पैसा भी हाथ से ना जाए और रिश्ते भी ना बिगड़ें। तो इन दोनों ही चीज़ों का आपको ध्यान रखकर चलना होगा। रचनात्मक चीज़ों के लिए ये दिन बहुत अच्छा रहेगा। आपकी रचनात्मकता अच्छी रहेगी, आप अच्छी कल्पना इस समय करेंगे और ये कल्पना आपके हकीकत में भी बदल सकती है। इस समय आप कुछ अलग तरीकों से अपने कार्य को करेंगे, अपने कार्य की योजना बनाएंगे जो दूसरे लोगों को प्रभावित कर सकती है। दूसरों का ध्यान आप अपनी तरफ आकर्षित कर पाएंगे। कुछ वित्तीय लाभ की प्राप्ति के भी प्रबल संकेत मिले हुए हैं। अगर आप शेयर बाजार में निवेश करते हैं तो शेयर बाजार में निवेश के लिए अच्छा समय है, आप कर सकते हैं। इस समय आप अपने शौक को विकसित करने का काम कर सकते हैं। अपने शौक के ज़रिए भी आप एक अच्छा आय का स्रोत बना सकते हैं जो भविष्य में आपके लिए बेहद लाभदायक हो सकता है। परिवार में कुछ मांगलिक कार्यक्रम का योग भी बना हुआ है, कुछ मांगलिक कार्यक्रम भी हो सकते हैं और इस समय यात्राओं का योग भी है, तो यात्राओं में आपको खास तौर पर सावधानी ज़रूर बरतनी होगी। अगर लंबी दूरी की यात्रा कर रहे हैं तो उसे टालने का प्रयास करें या फिर अपने सामान की आपको सुरक्षा ज़रूर करनी होगी। किसी भी तरह की वाद विवाद की स्थिति से दूर रहना होगा। खासकर परिवार में किसी विवादित मुद्दे पर अगर बात होती है तो आपको उन बातों के बीच में पड़ने से बचना है। फिलहाल बचेंगे तो बेहतर रहेगा। इस समय संतान पक्ष का पूरा सहयोग आपको मिलेगा।
और विद्यार्थियों की यदि बात करें तो विद्यार्थियों के लिए ये समय अच्छा रहेगा। जो विदेशी एजुकेशन का सपना देख रहे हैं उनका ये सपना पूरा हो सकता है। तो इस समय विद्यार्थी अपने घर परिवार पर भी ध्यान देंगे और अपने अध्ययन पर भी रुचि ले पाएंगे। और इस समय विद्यार्थियों के लिए खास समय होगा तो अपनी पढ़ाई पर ध्यान अच्छे से केंद्रित आप कर पाएंगे। आर्थिक परेशानी अगर चल रही थी तो उससे बाहर निकलने का ये समय है। इस सप्ताह सफल होने का योग है, यानी इन दो दिनों में आप सफल हो सकते हैं, आर्थिक परेशानी से बाहर निकल सकते हैं। आपको प्रयास अधिक करने होंगे और आपके किए गए प्रयास से आपको सफलता भी मिलेगी। तो इस समय का पूरा लाभ आप उठा सकते हैं। प्रेम जीवन की यदि बात करें तो आज के दिन आप अपने चाहने वालों के प्रति अपना उत्साह और प्रेम प्रकट कर सकते हैं। वो आपका कोई दोस्त भी हो सकता है या फिर आपका कोई प्रेम संबंध भी हो सकता है। तो रोमांस आज आपका आगे बढ़ेगा। अपने मन की अनुभूति को आप प्रकट करेंगे और अपने मन की जो आपके मन में है उसको आप अपने प्रेमी के सामने ज़रूर बताएं, या आपका जीवन साथी है उसके सामने आप ज़रूर बताएं, हिचके नहीं, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं ये आपकी ज़िंदगी में एक अच्छा बदलाव ला सकती हैं। इसके दिल की बातों को दिल में ना रखें, आज दिल से बाहर ज़रूर निकालें। अपने साथी के प्रति अनुभूति प्रकट ज़रूर करें और वो इस चीज़ को सुनकर खुश भी होगा और इच्छुक भी होगा उस चीज़ को सुनने के लिए। तो इसलिए अपने प्रेम के मामले में आपको बढ़ चढ़ कर उसके प्रति हिस्सा लेना चाहिए। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आप खुद को बेहद तरोताज़ा महसूस करेंगे। आपके लिए अच्छा होगा कि हल्का व्यायाम ज़रूर करें जो आपकी ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने का काम करता है। आप अपने दोस्तों को किसी खेल के लिए आमंत्रित भी कर सकते हैं। आज किसी स्पोर्ट्स के लिए भी आप जा सकते हैं। भले ही बाद में आप काफ़ी थकान भर जाए, आपके अंदर थकान हो जाए, लेकिन आज आप आप खुद को एक नए ऊर्जा स्तर पर पाएंगे। और ये जो एक स्पोर्ट्स का चीज़ होगी जो आप अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करने वाले हैं, तो इसका भी इंजॉय करें और ऐसी चीज़ों को समय समय पर आप करते रहें, क्योंकि इससे आप बेहद सकारात्मक होते हैं। तो ये चीज़ें आपके लिए बेहद अच्छी रहेंगी। अब हम बात करेंगे 19 नवंबर की काल भैरव के बारे में। तो दोस्तों ये अष्टमी को मनाई जाती है, कृष्ण पक्ष की अष्टमी को मार्गशीर्ष माह में। तो इस समय काल भैरवी जो काल जयंती होती है, ये जो होती है कुत्ते पर सवार काल भैरव की पूजा कर, की जाती है और ये भगवान शंकर के ही अंश हैं। तो इस दिन आपको क्या करना है, इस दिन आप काल भैरव को पांच नींबू चढ़ाएं, जिससे आपकी सभी परेशानियों से मुक्ति आपको मिल सकती है। और विधि पूर्वक आप पूजा अर्चना कर सकते हैं। और इस पूजा में आपको अक्षत यानी चावल, काले तिल, काली उड़द, काला कपड़ा और धतूरा रखना है। साथ ही नीले फूल मिले तो बहुत अच्छा होगा। इन सबको लेकर आप विधि पूर्वक पूजा अर्चना करें।
पूजन करने के बाद गरीबों को दान ज़रूर दें। आप कुछ भी अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान कर सकते हैं। और अगर आप काली उड़द दान करते हैं, साबुत काली उड़द दान करते हैं तो बेहद अच्छा होगा। ये आपके लिए सर्व मनोकामना पूर्ति का समय होगा। तो ये जो आपके दान करने का समय है, इससे आप काल भैरव की पूजा करने से आपको कई तरह के दोषों से मुक्ति भी मिलती है। इसलिए जब भी ऐसा मौका मिले तो आपको उपाय ज़रूर करने चाहिए, दान ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये जो दान और उपाय होता है ये हमारे जीवन में कई तरह की परेशानियों को दूर करता है, नकारात्मकता को दूर करता है। तो इस कार्य को आप ज़रूर करें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।